तीन दिन चुनाव प्रचार में रहे दिल्ली के जो रिजल्ट है वो चौकाने वाले आएंगे उपर से भले कुछ दिखाई दे रहा हो लेकिन जमीनी इस तरफ पर लोगों के जो मूड है को कुछ और ही है इसलिए मैं समाजता हूँ कि दिल्ली की जो रिजल्ट है वो चौकाने आलाएंगे रहूल गांदी जी से जब यहां आये थे अर्वासी महासों में तब उन्होंने तो जानकारियां मांगे थी और जानकारी भी दी और चर्चा हुई और ये ये विशय हर सका है लोग सबग की चुनाव रुबाद पहले बार बैठा के वो 36 गर से सुरुवात रुए है ये फुशिक बात है अब कोई बाद कुछ उन्होंने डिरेक्शन्स ही दिये हैं पाच साल में क्या कूश करना है हमारे नेता है हमको तो बताएंगी सिमन्ट के दाम लगतार इसके निदा पाथ मरें ने कहा क regardें सरकार कासर प्राक्षा प्राइंचन कर मेंको ठीक रहें है केंदर सभाड़ियों सबस्क्राइब सब्सक्राइब कि से अरे सधम्सर कासी इस निवाप छे Princip take it by जितना कर्षान के थर्षिक कि कि chief Raganda पीक always इस दूरुप से दो दिन में नहीं आपाया है हम लोग नजार रखे हुए हैं और अभी तो पंदरा तारीक अभी दूर है वेक सब्ता है इसमें कितने धान बिखते हैं नहीं बिखते हो देख लेते हैं इसलिए कि बजट के पहले मीटिंग करनी होती है वो बजट आठ तारीक करने कि उसके बाद अमेरिका यात्रा में गवाड़ दिन बाहर रहोंगा अधिकारियों के साथ और उसके तुरंद बाद फिर इधान सभा सुरू हो जाएगा तो बजट बढ़क रखने में जिलम हो जा पाई होगेरा सब सुरू होता है तो आठ तारीक बठाएगा तो दिल्ली आत्रा पर जाने के पहले आपने कहा था कि दिल्ली कमूल कैसा है खास पर-पर C.A. को लेकर NRC को लेकर वो आने के वादी तुड़ा जो क्या आप भाप आएगा अब दो दिन इंतियार के पता चाल जाता दिन नहीं है तो इस अधियार तारीक जाता दिन नहीं है तो आप यह महिने के बाद मोदी का निकलना बन हो जागा यह जो रहे बिल्कुल ठीट करें अब देश से बाहर निकलना तो बंधी हो गया ने तो हमारे घौराष्ट्री श्कषान मंत्री थे कि डिश में कम विदेश में ज्यादा रहते थे लेकिन जब से कि अमिस शाह голос आजने और एनर सी के बात कही है तब से उनको बटेश यात्राइब बंध वोी देश आने वाले जो अतिती उनका भी आना बंध हो गया है तो और जो हालात है जो परिशिती है उसमें आप क्या कहा जा सकता है आप यह लोग कहते हैं सत्तर साल में क्या किया 70 साल में जो हमारे नेताओं ने निर्मान किया उसको बेच रहे रेल बेच रहेや एर इंडिया वेच रहे ऑंगी से पैसा निकाल लिए हैं जितने भी हमारे उस्टिल प्लांट का अब्र हैं measuring यही तो हम 20 साल में बनाया थी जिसकों बेच रहें नहीं तो नरेंद मोदी जी तो सवचालय कालवाद कुछ बनाए नहीं है बेचने के लिए रहता क्या फिश्वाद से बहुत अच्छी शुरुवात पो रही आठकारियोग मेरतन कुस्माथी शामी जो रहे है क्या कंसेप्ट है इसके पीछ अचले जो चुनाओ हुआ तो असी घटना हुई थी ऐस समय बिल्कुर कोई घटना नहीं घटी बैलकि उन पंचायतों में भी चुनाओ हुए जिन में नक्सली के धंकी के चलते कोई फार्म नहीं भरते थे या जिन कोई फार्म भर दिया तो उसे नक्सली उठाग ले जाते लेकिन इस समय चुनाओं में किसी प्रकार के कोई घटना नहीं हुए मैं सभी को बधाई देता हूं जिला प्रसासन को भी देता हूं पधाई साथ ही हमारे जो ग्रीव हाग के पुलिस के जो हमारे नौजवान हुए भी बधाई देता हूं साथ ही हमारे सियाफिया प्यार कि लोग लगे हैं उनको में बदाएगे साओं ताइस जिले में कितने जिले में इसमें आपके पक्ष में आ रहा है जिला बन जाए दिखिए बाइस से तेश कम से कम तो हूंगे ही कि तो इसमें भी भारती जनता पारड़ी तो धान के मुद्दा बनाये थे और धान के मुद्दा बनाये थे नगरी नगरी निकाय में तो पूरी तरह साफ हो गया रामी चेत्र के चुनाओं में भी वो बुरी तरह से पराजित हुए जनपद में भी एक सुच्छालीस में से कम से कम एक सुठारा सीटे हमारी आई यह तो उसमें भी साफ है सर पंचों के तो फिर इनके पास तो जनता चत्यजड की जनता सरकार के कारियों से प्रसंद होकर ही मद्दां की है एक सार के कारकाल पर फिर से मुहर नगरी निकाय छेत्र में भी और ग्रामी छेत्र में जनता ने महर लगाई है संग की कारेशाला में भारती जनता पार्टी के बहुत बड़े-बड़े निता गया है यह एक मात्र राजितिक दल है हिंदुस्तान में उसके अनुसांगिक संदखन होते है लेकिन अकेला भारती जनता पार्टी है जो खुद आ झाल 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 झाल